वैक्सीनेशन क्या है और किस प्रकार हमारी रोग में मदद करता है, इसके बारे में कुछ जानकारी दें।
देखिए, मैं डॉक्टर अजय शंकर त्रिपाठी, चिकित्सा अधीक्षक लोकबंधु चिकित्सालय, जो कि कानपुर रोड पे है। हम लोग 200 बेड का एक कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल यहाँ चला रहे हैं Lucknow में। साथ ही हमारे सेंटर पे अलग उसमें वैक्सीनेशन भी चल रहा है। वैक्सीनेशन दरअसल किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए एक जरिया है हमारे पास, जो वैज्ञानिक तथ्य हैं उसका एक आधार है। वैक्सीनेशन से दरअसल हमारे शरीर में कुछ एंटीबॉडी बनते हैं जो कि किसी भी वायरस से लड़ने के लिए पर्याप्त होते हैं। जैसे सैनिक होते हैं तो कुछ सैनिक शरीर में अपने आप बनते हैं, जो भी बाहरी तत्व आते हैं, जो वायरस आएंगे उनसे लड़ने के लिए। तो जो शरीर का सैनिक है और जो बाहर के दुश्मन है, वायरस रूपी दुश्मन, उनसे लड़ाई जब होती है तो जो जीतता है वही अल्टीमेटली आगे बढ़ता है। वायरस जो है वो, जो हम वैक्सीन जब देते हैं तो ये शरीर में हम कुछ सैनिक और डाल देते हैं करता है। तो वैक्सीनेशन का पर्पज ये है कि शरीर में एंटीबॉडी डेवलप होता है, उसे हम लड़ाई करते हैं उस वायरस के अगेंस्ट।
जी।
इसे कोरोना वायरस से लड़ने में हमारे वैज्ञानिकों ने इतनी जल्दी, बहुत ही जल्दी काम करके एक वैक्सीन तैयार किया है और वो वैक्सीन लगातार दिया जा रहा है, मार्च से ही चल रहा है, उसका टीकाकरण अभियान चल रहा है। हम लोग इसमें काफी सफल भी हुए हैं। करीब करीब काफी कई करोड़ लोग हिंदुस्तान में इम्यूनाइजेशन, और इस तरीके से हम लोग उसकी लड़ाई में सक्षम साबित हो रहे हैं।